आत्मनिर्भर भारत अभियान केवल भारत में निर्माण करने भर का नहीं है, बल्कि भारत के लोगों को मजबूत करने का भी अवसर है। बड़ी से बड़ी चुनौती हो, भारत रुकेगा नहीं। चुनौती चाहे कितनी बड़ी क्यों ना हो, ना हम रुकेंगे और ना ही भारत रुकेगा। एकजुटता और बापू की प्रेरणा ने हमें सैकड़ों सालों की गुलामी से आजादी दिलाई थी। भारत की महानता परम सत्य है। एक हो जाओ। आपको बता दें कि संसद का बजट सत्र आज शुरू हो रहा है। इससे पहले राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने बजट अभिभाषण में ये बातें कही। उन्होंने कहा कि आज हम भारतीयों की यही एकजुटता हमें कई समस्याओं से बाहर लेकर आई है। कोरोना, भूकंप, बाढ़, सीमा पर भी अप्रत्याशित तनाव हुए। हम लोग एकजुट होकर इन समस्याओं से आगे आए। उन्होंने कहा कि तीन महत्वपूर्ण कृषि सुधार बिल पिछले साल पास हुए हैं। छोटे किसानों को होने वाले लाभों को देखते हुए अनेकों राजनीतिक दलों ने इसका समर्थन समय समय पर किया था। दो दशकों से इन कानूनों की मांग हो रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने इन कानूनों को लेकर कुछ निर्देश दिए हैं। मेरी सरकार उसका भी पालन करेगी, लेकिन गणतंत्र दिवस पर हुए तिरंगे का अपमान दुर्भाग्यपूर्ण है। उन्होंने कहा कि किसानों के हितों का ध्यान रखा जा रहा है। स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करते हुए एमएसपी डेढ़ गुना बढ़ाई गई है। माइक्रो इरिगेशन से किसानों को जोड़ा जा रहा है। वहीं इससे पहले संसद पहुँचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मीडिया से कहा कि भारत के उज्जवल भविष्य के लिए यह दशक बहुत ही महत्वपूर्ण है। आजादी के दीवानों ने जो सपने देखे थे उन्हें तेज गति से पूरा करने का यह स्वर्णिम अवसर आया है। इस दशक का भरपूर उपयोग हो, इसको ध्यान में रखते हुए चर्चा हो। परंपरा के मुताबिक पहले दिन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का अभिभाषण हो रहा है, लेकिन 19 पार्टियों ने इस स्पीच का बायकॉट किया। इनमें कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, शिवसेना, अकाली दल जैसी बड़ी पार्टियाँ शामिल हैं। उनका कहना है कि पिछले सेशन में केंद्र सरकार ने जिस तरीके से तीनों कृषि कानूनों को पास किया वह ठीक नहीं था। बताते चले कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज ही इकोनॉमिक सर्वे पेश करेंगी। लोकसभा सचिवालय के मुताबिक बजट सत्र का पहला सेशन 15 फरवरी तक चलेगा, वहीं दूसरा सेशन 8 मार्च से 8 अप्रैल तक चलेगा। सत्रहवीं लोकसभा के पांचवें सत्र में 35 सिटिंग्स होंगी, जो कि पहले पार्ट में 11 और दूसरे पार्ट में 24 निर्धारित की गई है। एक दिन पहले कई पार्टियों ने साझा बयान जारी कर इस बात की जानकारी दी थी। बताते चले कि बजट सेशन में तीनों कृषि कानूनों और किसान आंदोलन के दौरान 26 जनवरी को दिल्ली में हुई हिंसा का मुद्दा उठने की संभावना है।
वहीं कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद का कहना है कि मोदी सरकार ने विपक्ष के साथ बिना बहस किए तीनों कृषि कानून सदन में जबरन पास करा लिए। इस सत्र में पहली बार बजट सेशन में राष्ट्रपति के संबोधन के दौरान सेंट्रल हॉल के अलावा लोकसभा और राज्यसभा में भी सांसद बैठे हैं। बता दें कि कोरोना वायरस महामारी और सख्त प्रोटोकॉल के बीच संसद का बजट सत्र शुक्रवार से शुरू हो गया है। सत्र की शुरुआत करते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद संयुक्त सत्र को संबोधित कर रहे हैं। वे अपने अभिभाषण में अगले वित्तीय वर्ष के लिए सरकार की योजना और नीतिगत दृष्टि पर प्रकाश डालेंगे। कांग्रेस सहित कई विपक्षी दलों ने इसका बहिष्कार करने का फैसला लिया है। सत्र की शुरुआत में पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी सांसदों से सदन की गरिमा को बनाए रखने और सहयोग करने की अपील की है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.